Amen Hello friends तो आपके अपने तस 클ी चैनल में मिरगा स्रफाइजा और हैं तो आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से कुर्टे की स्ब्राइख. अगर आपको इसके बिलकुल भी करते हैं फिर भी आप इसको आसान सांषा कर सकते हैं कि चैनल को सुरूं करते हैं कहले। तो अब हम इस कपड़े को खोल के इस तरह से और इसको डबल फोल्ड कर लेंगे डबल फोल्ड करने के बार हम इसको ठीक से बराबर कर लेंगे बराबर करने के बार हम इसको एक बार और फोल्ड करेंगे इस तरह से इस तरह से इस तरह से इतना ही फोल्ड करेंगे यहां तक इस तरह से फोल्ड करने के बाद हम अपना कुर्टा लेंगे जिसे रखकर हमें कटिंग करनी है तो बहुत ही आसान तरीते से आज आज आपको मैं कटिंग करना बताऊंगे तो चैल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं लिए अब इस कुर्टे को हम इस तरह से दबल करनेंगे इस तरह से मोल लेंगे और इसको बिल्कुल ठीक से इस तरह से मिला लेंगे यहां से और इसे आप अपने किसी भी कुर्टे को रखकर इस तरह से कटिंग कर सकते हैं अब आप यह देखें यहां यह नीचे वाला साइट जाद करनेंगे कि इस तरह से अब हम्हां अपने कुल्पे को रख के देखेंगे सव्रादं ऑप्का कि अपनी कूड़ा ज़्यादा हो रहा है अगर ज्यादा हो रहा है तो आप इस तरह से करने एसको आइ अब इस तरह से देखिए इतना हो इधर-फोल्ड करने की काम आजाएगा अब हम इस तुद्दिर बरावर से रखते हुए तरह से यहांreno इस तरह से इसको यह यह है बरावर मिला लेंगे ताकि हमारे कुर्टे के कुर्टे की कटिंग ठीक से हो सके इस तरह से अब करने के बाद हम मार करेंगे यह कुर्टा थोड़ा लोग है इसलिए मैंने नीचे वाला कुर्टा थोड़ा उंचा बनाना है इसलिए मैंने यह कपड़ा थोड़ा कम है तो अब हम निशान लगाई है अब को यहां इस तरासे पहले यहां डू करनी यह आपकी फिपिंग वाली लाइन है और आपको यह लाइन यहां छैट जहां खुले होते हैं यहां तक प्रौकर नी है इस तरासे गॉलाई में ही देखें यहां से कि ये आपके आर्मूल का निशान है यहां से इसकी नाप लेना है यहां कि अब हम यहां पीजर का निशान लगा लेना है इस तरह से और इस तरह से यहां के फिलाओ si завॉय मैं यहाँ लगा लेना है और इसको यहां निशानवां लगाने के बाद हम यहां वाला साइड यहां लाइन ड्रॉव कर देने इसब आरेना है। इसे चारेने केबाद हम यहां मारजम यहां इसका से आपका लञेंुकिंगे यह हमारा फिटवारा और मिशान था यह वाला हम एक्स्रा इस तरह के जैए हो श्क HIV अपक्रनेंगे एस तरह से,अचुछ अभाण यहांim इस तरह से यह हमारा जो एकस्वा निशान लगा रहे हैं यह हमारा सलाइन में फोल्ड करने में जाएगा कि इस परां से हम्छ लगालेंगे कि यहां uh निशान लगाने कि प्टेंगेसरार सब की और यहां साज चार इंच पे निशान लगाने कि So की देवख मेंक होल यहां कि और यहां गोलाइ कि यहां हमारा देख बैकimas एंड और हमें प्रेंट में बनाना है तो मैं साड़ी चेंज पर यहां मार्ट कर रही हूं इसकर आगे बढ़ा कि यह हमारा बैखनेक हो जाएगा यह हमारा फ्रेंट में हो जाएगा मार्ट करने के बाद यहां यहां एक्सटा में मार्जन लेना है इसलिए यहां मैं चार इंच के निशान लगा रहे हूं यह हमने यहां तक निशान लगाया ही था इस तरह से हम इस निशान को सीधा कर लेंगे और यह वाला निशान यहां पर सीधा कर लेंगे इस तरह से सीधा करने के बार हम आद इसका आदे पर निशान लगा लेंगे और यहां गुलाई भी देंगे इस तरह से कुछा है कि कपले को हमें देखना है कि बराबर ही रहे दरना हमारा उपर का पाठ और नीशी का पाठ कि आगलोडा हो जाता है इस तरह से में बराबर करते हुए यहां पर हमारे निशान सभी लग गए हैं और हमने कुट्टे को रखकर कटिंग कर रहे हैं तो चलिया हम कटिंग करते हैं करते हम मारे वी करते हैं यह तरह समया जजा रहीं करते हैं निशान सब्सक्चाब करते हैं पिसक्ता है अब यहां से यहां से हम इची की कटिंग करते चले जाएंगे यह देखी हमारी कुर्टे की कटिंग हो गई है अब इसको को खोल कर बैक पार्ट को और फ्रेंट पार्ट को अलग कर लेंगे इसके आज़े इस तरह से यह मेरा फ्रेंट पार्ट हो गया फ्रेंट पार्ट पर मैं वुक्रम बाला गला बनाओंगी इसका गला बाद में बनाओंगी अब हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे बैक पार्ट पर जो मैंने आन होल का निशान लगाया था बहां से कटिंग करने के बाद अब हम नेक का कटिंग करेंगे फिस तरह से अब मैंने back make का निशान लगाया था साड़े चालिंज पे तो यह वाले निशान हम अगर आप बुकरंबाला गला ना भी बनाएं तो आप यहां back make की cutting कर सकते हैं दोनों को मिलाके और यहां प्रेंट में की भी कटिंग कर सकते हैं जिस तरह अधिया आपको यह दोनों निशान लगा के रता हैं तो प्रेंट का मैं बुक्रम बाला गला बनाँगी इसलिए मैं उसकी कटिंग बागने करूंगी आपको बैकने की कटिंग करते बता रही हूं कि यह हमारी बैकनेट की कटिंग हो गई यह हमारी अब कुर्टे की कटिंग हो गई अब हम स्लीप्स की कटिंग करेंगे कि लिए हम गई एड करेंग ku स्लीप्स की क disline करने के लिए हम इसका क्पड की डवल है इसकोग है और इसको इस तरह से एक बार को इस तरह से इस तरह से अमें रख लेना है इस थर से कपड़े को मिला ली दिए इनकों बराबर गद लें ताकि काट कटिंग करने के बाद फिर सोना हो इस तरह से हम बराबर दबर कर लेंगे अब हम कुर्टे की स्रेप्स की लंबाई चोड़ाई ना पिंगे इसकी लेंद है पाच इंच यहां हम जब से पहले पाच इंच पे निशान लगाएंगे पाच इंच पे निशान लगाने के बाद हम आगे को इस तरह से फोल्ड करेंगे तो दो इंच एक्सका लेंगे और स्लाई में दवाने के लिए आदे इंच और इसका लेंगे इस तरह से अब हम एक मार कर लेंगे यहां अभी हमने जो बैक और प्रेंट पार्ट की कटिंग करी थी हम उसको लेंगे इस तरह से आपको बहुत आसान तरीके से बता रही हूं मैं तो वीडियो को लाइक चरून करें और चैनल को स्ब्सक्राइब करना ना भूलें तो हम इस तरह से यहां इसको इस तरह से रख लेंगे इस तरह से और हम यहां माग कर लेंगे हलका हलका तक हमें अंदाजा लग जाए कि हमें इस तरह से कटिंग कर लिए हैं इस तरह से हमने माग कर लिया हम इसको आ लेंगे और हल्का साम यहां से इस तरह से नीचे को लेकर आएगे वो स्लाई के बाद हमारा अपने आपी कोल से इसमें शुर जाएगा इस तरह से हम कटिंग कर देंगे यहां इसको अलग कर देंगे इसको मराबरी रखेंगे इस तरह से अब हम स्मीच की कटिंग कर देंगे इस तरह से कि कटिंग करने के बार हलका साम तेचा यहां से इस तरह से कर देंगे कि यह हमारी स्लीप्स की कटिंग में मैं उम्मीद करती हूं कि आप कटिंग पसंद आई होगी तो बहुत ही आसान तरीके से मैंने आप कुर्ते की कटिंग बताईए तो प्लीज चैनल को सब्स्त्राइब कर लिजिए और नोटिफिकेशन बैल को भी आउन कर लिजिए ताकि कि अच्छे सब्स्तराइब कर लिजिए तो प्लीज चैनल को सब्स्तराइब कर लिए देए तो बहुत है हुत है कि यह हुत है।